गाइस, Current Affairs Funda में आप सभी का स्वागत है। मैं हूं आपके साथ अभिषेक शर्मा और इस वीडियो में हम 10 फरवरी तक के सभी इंपॉर्टेंट Current Affairs कवर करने वाले हैं। काफ़ी कुछ आपको आज जानने के लिए मिलने वाला है, वीडियो को अंत तक आप जरूर देखिएगा। चलिए फिर करते हैं शुरुआत इस वीडियो सेशन की। तमिलनाडु में श्री विल्लीपुथुर मेगामलाई टाइगर रिजर्व भारत का इक्यावनवां टाइगर रिजर्व बन गया है। अब तमिलनाडु में कितने टाइगर रिजर्व हैं? ऑप्शंस आपके सामने हैं और करेक्ट आंसर होगा ऑप्शन सी फाइव। अब तमिलनाडु में फाइव टाइगर रिजर्व्स हैं। इसके बारे में और डिटेल जानते हैं। देखिए, ये दो वाइल्ड लाइफ सेंचुरीज हैं, जिनमें एक का नाम है मेगामलाई वाइल्ड लाइफ सेंचुरी और दूसरी है Srivilliputhur wild life sanctuary. इन दोनों के कंबाइंड एरिया को टाइगर रिजर्व घोषित किया गया है। इसके अलावा तमिलनाडु में चार और टाइगर रिजर्व्स जो हैं उनके नाम इस प्रकार हैं: Sathyamangalam tiger reserve, Mudumalai tiger reserve, Anamalai tiger reserve, Kalappadamunthurai tiger reserves. तो अब टोटल मिलाकर फाइव टाइगर रिजर्व्स यहाँ पर हो गए हैं। साथ ही आपको ये भी जानना चाहिए कि अप्रैल उन्नीस सौ तिहत्तर में इंदिरा गांधी द्वारा प्रोजेक्ट टाइगर की शुरुआत की गई थी और इस प्रोजेक्ट टाइगर को एडमिनिस्टर्ड किया जाता है नेशनल टाइगर कंजर्वेशन अथॉरिटी यानी एन टी सी ए के द्वारा। कैलाश संखला प्रोजेक्ट टाइगर के फर्स्ट डायरेक्टर रहे हैं। अगर आपसे पूछा जाए कि एन टी सी ए यानी नेशनल टाइगर कंजर्वेशन अथॉरिटी इसके चेयरपर्सन कौन होते हैं, तो प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी इसका आंसर बिल्कुल नहीं होगा, क्योंकि इसके जो चेयरपर्सन होते हैं वे हैं प्रकाश जावड़ेकर, जो कि इन्वायरमेंट मिनिस्टर हैं, और वाइस चेयरपर्सन हैं इसके बाबुल सुप्रियो। इंग्लैंड ने भारत को चेन्नई टेस्ट में दो सौ सत्ताईस रनों से हराकर आठ साल बाद भारतीय ज़मीन पर अपनी पहली टेस्ट जीत दर्ज की। कितने वर्षों के बाद घरेलू धरती पर टेस्ट मैच में यह भारत की पहली हार थी? तो ऑप्शंस आपके सामने हैं और करेक्ट आंसर होगा ऑप्शन सी। तो चार वर्षों के बाद भारत अपने घरेलू धरती पर टेस्ट मैच हारा है। इसी के साथ इस टेस्ट मैच से जुड़े और अगर हम कुछ फैक्ट्स देखें तो आर अश्विन ये पहले स्पिनर बन गए हैं जिन्होंने टेस्ट इनिंग की फर्स्ट बॉल पर ही एक विकेट झटका हो, और ऐसा हंड्रेड ईयर्स बाद हुआ है। इन्होंने इंग्लैंड के ओपनर बल्लेबाज रोरी बर्न्स को आउट किया था। साथ ही इंग्लैंड के कैप्टन जो रूट पहले बैट्समैन बन गए हैं जिन्होंने अपने सौवें टेस्ट मैच में दो सौ रन स्कोर किए हैं। किस राज्य ने अपने यहाँ सभी प्रकार के लैंड होल्डिंग को चिन्हित करने के लिए एक अद्वितीय सोलह अंकीय यूनिकोड जारी करने की प्रणाली शुरू की है? तो ये शुरू की है उत्तर प्रदेश सरकार द्वारा। इस प्रणाली में जो सिक्सटीन डिजिट्स हैं उनको इस तरह से देखा जा सकता है कि फर्स्ट सिक्स डिजिट्स ये पॉपुलेशन ऑफ द लैंड पर बेस्ड होंगी, नेक्स्ट फोर डिजिट्स ये जो लैंड है उसकी यूनिक आइडेंटिटी को डिटरमाइन करेंगी, ग्यारह से चौदह तक की जो डिजिट्स हैं ये number of the division of the land को डिनोट करेंगी, और लास्ट की दो डिजिट्स जो हैं ये लैंड के बारे में बताएंगी क्या वो एग्रीकल्चरल है, रेसिडेंशियल है या फिर कमर्शियल लैंड है।
इस प्रणाली का फ़ायदा ये रहेगा कि जो भी फेक रजिस्ट्रीज़ हैं डिस्प्यूटेड लैंड्स की, तो उनसे जो है निपटारा मिल सकेगा। साथ ही इसी तरह लैंड डिस्प्यूट्स को ख़त्म करने के लिए उत्तर प्रदेश सरकार ने हाल ही में वरासत ड्राइव इसको भी लॉन्च किया था। किस मेट्रो ने कोरोना वायरस लॉकडाउन के बाद सड़सठ प्रतिशत सवारी रिकवरी यानी राइडरशिप रिकवरी दर प्राप्त करने का एक नया रिकॉर्ड बनाया है? ऑप्शंस आपके सामने हैं और करेक्ट आंसर होगा ऑप्शन डी, लखनऊ मेट्रो। इस क्वेश्चन का मतलब समझते हैं। इससे पहले आप ये जान लीजिए कि ऑप्शन बी नम्मा मेट्रो, तो बेंगलुरु मेट्रो जो है उसको नम्मा मेट्रो के नाम से जाना जाता है। तो देखिए इस क्वेश्चन का मतलब ये हुआ कि लखनऊ मेट्रो लॉकडाउन के बाद जब से ऑपरेट हो रही है तब से इसकी राइडरशिप रिकवरी रेट सड़सठ प्रतिशत है, यानी चालीस हज़ार राइडरशिप पर डे यहाँ पर देखने को मिल रही है और ये देश में जितने भी मेट्रो हैं उनमें फास्टेस्ट रिकवरी रेट है। साथ ही आपको ये भी जानना चाहिए कि लखनऊ मेट्रो हाल ही में इसलिए भी, भी न्यूज़ में था क्योंकि ये पहली मेट्रो बन गई है जिसने ट्रेन कोचेस को सैनिटाइज करने के लिए यूवी रेस का इस्तेमाल किया है, अल्ट्रावायलेट रेस को इस्तेमाल किया है। भारत की पहली भूतापीय क्षेत्र विकास परियोजना यानी जियोथर्मल फील्ड डेवलपमेंट प्रोजेक्ट किस स्थान पर स्थापित किया जाएगा? तो ये किया जाएगा लद्दाख के लेह डिस्ट्रिक्ट में। साथ ही आपको ये भी जानना चाहिए कि जो जियोथर्मल एनर्जी होती है ये रिन्यूएबल एनर्जी का ही एक प्रकार होती है और जो रॉक्स एंड फ्लूइड्स जो अर्थ क्रस्ट में होते हैं उनके अंदर जो होते हैं उससे ये जनरेट की जाती है। एक तरह का वेल खोदा जाता है, कुआँ आप कह सकते हैं, खोदा जाता है और नीचे स्टीम या फिर हॉट वाटर को लोकेट किया जाता है। जब उसकी प्राप्ति हो जाए तो उस हॉट वाटर से टरबाइन को ड्राइव किया जाता है और जो ये टरबाइन होती है ये इलेक्ट्रिसिटी जनरेटर से कनेक्ट होती है, तो इसकी तरह एनर्जी जनरेट की जाती है। साथ ही आप ये भी देखिए कि ऑप्शन बी, सी, डी ये सभी आपके लिए इम्पोर्टेंट हैं क्योंकि ये भारत में जियोथर्मल एनर्जी के सोर्स हैं, यहाँ पर इनके प्लांट लगाए गए हैं। पूगा जो है ये जम्मू एंड कश्मीर में है, तत्तापानी ये छत्तीसगढ़ में है और मणिकरण ये हिमाचल प्रदेश में है। इसी के साथ कैम्बे बेसिन जो कि गुजरात में है ये भी जियोथर्मल एनर्जी का सोर्स है। सूरजकुंड झारखंड वाला ये भी जियोथर्मल एनर्जी का सोर्स है। बाकी अगर इस क्वेश्चन की बात करें तो इसमें जो एमओयू साइन किए गए हैं वो ONGC energy centre, union territory administration Ladakh और Ladakh autonomous hill development council के बीच किए गए हैं। लद्दाख के लेफ्टिनेंट गवर्नर हैं R K Mathur. India after liberalisation शीर्षक पुस्तक किसने लिखी है? तो ये पुस्तक लिखी है बिमल जालान ने।
प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने हाल ही में हल्दिया में गेल द्वारा निर्मित डोबी दुर्गापुर प्राकृतिक गैस पाइपलाइन का उद्घाटन किया। यह पाइपलाइन कितनी लंबी है? तो इस पाइपलाइन की टोटल लेंथ है 348 किलोमीटर। विदेश मंत्रालय के अनुसार कितने भारतीयों को विभिन्न विदेशी जेलों में रखा गया है? तो अगर ऑप्शंस देखें हम तो इनमें सही आंसर होगा ऑप्शन सी, सात हज़ार एक सौ उनतालीस भारतीय विभिन्न विदेशी जेलों में मौजूद हैं। और इसमें यह भी बताया गया है, ये रिपोर्ट वैसे किसने दी है, तो ये minister of state for ministry of external affairs यानी एक्सटर्नल अफेयर्स में जो राज्य मंत्री हैं वी मुरलीधरन, इन्होंने ये जानकारी दी है। और उन्होंने ये कहा है कि सबसे ज़्यादा सऊदी अरब में जो भारतीय कैदी मौजूद हैं, उसके बाद संयुक्त अरब अमीरात में और तीसरे नंबर पर नेपाल में। तो यहाँ से आपके दो क्वेश्चन बन गए, एक तो यही जो हमने क्वेश्चन पढ़ा, दूसरा ये क्वेश्चन कि who is the minister of state for ministry of external affairs, answer होगा V Muraleedharan. England cricket team के खिलाड़ियों को M A Chidambaram stadium Chennai में भारत के खिलाफ पहले टेस्ट मैच में काले रंग का बैंड पहने देखा गया। ऐसा करके उन्होंने किसे श्रद्धांजलि दी थी? तो इन्होंने श्रद्धांजलि दी थी टॉम मूर को। टॉम मूर की अगर हम बात करें तो इन्हें कैप्टन टॉम के नाम से भी जाना जाता है। ये ब्रिटिश आर्मी ऑफिसर और बिजनेसमैन रह चुके हैं। इन्होंने कोविड नाइन्टीन पेंडेमिक के दौरान काफ़ी बड़ी मात्रा में चैरिटी की और ये खुद कोरोना की चपेट में आ गई, जिनकी वजह से इनकी मृत्यु हो गई। और इन्होंने इंडिया और बर्मा में भी सर्व किया है सेकेंड वर्ल्ड वॉर के दौरान। निम्नलिखित में से कौन जनवरी में शीर्ष एकीकृत भुगतान इंटरफेस यानी top unified payment interface app बनकर उभरा है, जिसमें 1.91 ट्रिलियन रुपए के 968.72 मिलियन लेन देन हुए हैं। तो कुल मिलाकर क्वेश्चन ये पूछा जा रहा है कि जनवरी में सबसे ज़्यादा ट्रांजैक्शन किस ऐप के द्वारा किए गए हैं? तो ये किए गए हैं फ़ोन पे के द्वारा। इसके बाद दूसरे नंबर पर है गूगल पे, तीसरे पर है पेटीएम, चौथे पर है अमेज़ॉन और उसके बाद भीम, फिर व्हाट्सएप। तो फ़ोन पे की अगर बात करें तो ये वॉलमार्ट की एक सब्सिडरी है, या फिर आप फ्लिपकार्ट की कह सकते हैं, क्योंकि फ्लिपकार्ट भी वॉलमार्ट की सब्सिडरी है और इसका हेडक्वार्टर्स बेंगलुरु में है। कू और संदेश क्या हैं? ऑप्शंस आपके सामने हैं और करेक्ट आंसर होगा ऑप्शन ए, कू और संदेश ऐप्स हैं। ये किस लिए न्यूज़ में है? देखिए, some government officials reportedly now using Sandesh, a desi WhatsApp alternative. तो कुछ जो गवर्नमेंट ऑफिशियल्स हैं वो अब संदेश ऐप को यूज़ कर रहे हैं और इसको व्हाट्सएप के अल्टरनेटिव के रूप में माना जा रहा है। व्हाट्सएप की प्राइवेसी पॉलिसी के वजह से अब और ऐप्स जो हैं यूज़ में आ रही हैं। साथ ही अगर बात करें हम कू की, तो union minister Piyush Goyal tweets about home grown Twitter alternative Koo. तो कू जो है इसको ट्विटर के अल्टरनेट के रूप में देखा जा रहा है। आपको मालूम होगा कि किसान आंदोलन के तहत भारत, भारतीय सरकार और ट्विटर के बीच जो एक तरह से जो खटास आई है, जो एक तरह से इनमें जो मनमुटाव हुए हैं, इस तरह से आप कह सकते हैं, क्योंकि कुछ अकाउंट्स को ब्लॉक करने के लिए भारत सरकार द्वारा कहा गया था ट्विटर को, लेकिन ट्विटर ने जो है उनमें से कुछ ही अकाउंट को ब्लॉक किया है। तो उसके तहत अब ट्विटर के अल्टरनेटिव कू को यूज़ किया जा रहा है। तो ये क्वेश्चन आपके लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट हो सकता है। भारत के सबसे बड़े भित्ति चित्र, भित्ति चित्र मतलब मूरल। मूरल क्या होता है फ्रेंड्स? जो दीवार पर बनाए गए चित्र होते हैं उनको मूरल बोलते हैं। तो भारत के सबसे बड़े भित्ति चित्र जिसका शीर्षक we are है, किस शहर के इंदिरा नगर रेलवे स्टेशन पर बनाया गया? तो चेन्नई के इंदिरा नगर रेलवे स्टेशन पर बनाया गया है ये मूरल। और ये किस लिए बनाया गया है? ये जो भी एच I we और एड्स से अफेक्टेड कम्युनिटी होते हैं तो उनके साथ अपनी सॉलिडेरिटी दिखाने के लिए बनाया गया है। उन पर जो कलंक लगता है उसको हटाने के लिए, उसके बारे में अवेयरनेस फैलाने के लिए ये मूरल बनाया गया है। और ये किसके द्वारा किया गया है? ये स्टार्ट इंडिया फाउंडेशन और T A N S A C S Tidel Park and Southern Railway के द्वारा ये शुरू किया गया है। तो we are, इसका मतलब ही ये है कि हम आपके साथ हैं और जो भी रिकवर हो चुके हैं एड्स से तो उनको जो है वो इक्वल राइट्स डिज़र्व करते हैं इंडियन सोसाइटी में। पोप फ्रांसिस ने पहली बार बिशप के धर्मसभा में एक महिला अवर सचिव नियुक्त किया है, वह कौन है? यानी Pope Francis has for the first time appointed a female under secretary to the synod of bishops, who is she? तो करेक्ट आंसर होगा option D, sister Nathalie Becquart. देखिए साइनोड क्या होता है, इसको आप एक परिषद या धर्म सभा के रूप में समझ सकते हैं। यहाँ पर जो भी प्रिंसिपल्स एडमिनिस्ट्रेशन के मैटर फिक्स किए जाते हैं, तो इसी सभा में इनको नियुक्त किया गया है और ये फर्स्ट फीमेल अंडर सेक्रेटरी बनी है जो इस सभा में नॉमिनेट की गई हैं और ये फ्रेंच हैं। किस निजी क्षेत्र सामान्य बीमा कंपनी ने hashtag twenty one reasons why अभियान शुरू किया है? तो ये अभियान शुरू किया गया है H D F C Ergo general insurance द्वारा। तो इसके जो है चेयरमैन है ये हैं दीपक एस पारेख और M D and C E O हैं मिस्टर रितेश कुमार। तो आपको मालूम होगा कोविड पेंडेमिक की वजह से काफ़ी लोगों को हेल्थ की प्रॉब्लम भी हुई है और, और कई तरह की प्रॉब्लम देखने को मिली है। तो इसी वजह से कोई अनफोर्सिन सिचुएशन अगर आपके सामने आ जाए जो आपने उम्मीद ना की हो, तो उसी के बारे में जागरूक किया गया है कि आपको जो है अपने आप को सेफ रखना चाहिए और इंश्योरेंस आपको करा के रखना चाहिए। अडानी एयरपोर्ट्स होल्डिंग्स ने मुंबई अंतर्राष्ट्रीय हवाई अड्डे में कितने प्रतिशत हिस्सेदारी हासिल कर ली है? ऑप्शंस आपके सामने हैं और करेक्ट आंसर होगा ऑप्शन सी, 23.5% हिस्सेदारी अडानी एयरपोर्ट होल्डिंग्स ने अब मुंबई अंतर्राष्ट्रीय हवाई अड्डे में ले ली है। और ये किससे ली है? ये ए सी एस से ग्लोबल एंड बिडवेस्ट से इन्होंने ली है। और साथ ही आपको ये भी जानना चाहिए कि अडानी ग्रुप को अब Lucknow airport, Jaipur airport, Guwahati airport, Ahmedabad airport, Thiruvananthapuram airport, Mangaluru airport, इन सभी को पीपीपी मोड के तहत ऑपरेट करने की मंजूरी भी मिल गई है।
आईटीसी ने एक यंग डिजिटल इनोवेटर्स लैब की स्थापना की है। आईटीसी के अध्यक्ष और एमडी कौन है? तो ये हैं संजीव पुरी और आईटीसी का हेडक्वार्टर्स है कोलकाता इन वेस्ट बंगाल में। कौन से दो एरोस्पेस स्टार्टअप ने एक वाहन, जिसे आप स्पेस टैक्सी कह सकते हैं, इसका उपयोग करके छोटे उपग्रहों को कई कक्षाओं में भेजने के लिए एक साझेदारी की है? Which two aerospace startups have entered into a partnership to ferry small satellites into multiple orbits using a vehicle that will work as a space taxi? तो इसका सही आंसर होगा option B, Bellatrix and Skyroot. साथ ही आपको ये भी जानना चाहिए कि जो स्काई रूट एरोस्पेस है इसका हेडक्वार्टर्स हैदराबाद में है और बेलाट्रिक्स का हेडक्वार्टर्स बेंगलुरु में है। इस क्वेश्चन को आप इस तरह से भी देख सकते हैं, ये हेडलाइन है न्यूज़पेपर की, Bellatrix Aerospace is building a space taxi for satellites. साथ ही आपको ये भी जानना चाहिए कि स्काई रूट एरोस्पेस भी इसलिए न्यूज़ में रही है क्योंकि ये फर्स्ट प्राइवेट कंपनी बन गई है जिसने कि रॉकेट इंजन का अपर स्टेज को टेस्ट किया है। साथ ही स्काई रूट ने इंडिया के first private cryogenic rocket engine को ऑपरेट किया है, अनवील किया है, जो कि एलएनजी द्वारा ऑपरेटेड है। साथ ही अग्निकुल, ये भी एक एरोस्पेस स्टार्टअप है, इसने अलास्का एयरपोर्ट के साथ एग्रीमेंट किया है जिसके तहत जो अलास्का एयरपोर्ट है ये इसके जो रॉकेट है उसको लॉन्च करेगा। साथ ही पिक्सेल, ये भी फ्रेंड्स एरोस्पेस स्टार्टअप है और इसने एनएसआईएल के साथ यानी न्यू स्पेस इंडिया लिमिटेड जो कि इसरो की एक कमर्शियल आर्म है, इसके साथ एक साइन पैक्ट किया है ताकि इंडिया की first private remote sensing satellite launch की जा सके। लॉकहीड मार्टिन ने भारत के एरोस्पेस क्षेत्र में सहयोग बढ़ाने के लिए किसके साथ समझौते पर हस्ताक्षर किए हैं? तो ये हस्ताक्षर किए हैं एचएएल के साथ, हिंदुस्तान एरोनॉटिक्स लिमिटेड के साथ। इसी तरह के अगर हम एचएएल से जुड़े हाल ही के Current Affairs देखें तो इंडियन नेवी ने जो है एचएएल द्वारा निर्मित three M K three advance light helicopters प्राप्त किए हैं। साथ ही जो आईएएफ ने जो है 17 ट्रेनर एयरक्राफ्ट एसटीटी 40 इनको बनाने का जो ठेका दिया है वो एचएएल को दिया है। साथ ही एचएएल ने हाल ही में स्मार्ट एंटी एयरफील्ड वेपन, जिसको सॉ भी बोलते हैं, इसको भी सक्सेसफुली टेस्ट फायर किया है। साथ ही इंडियन एयरफोर्स जो है एलसीए तेजस की फर्स्ट डिलीवरी 2024 तक प्राप्त कर लेगा, ऐसा कहा है एचएएल के चेयरमैन ने। साथ ही जो एचएएल है ये अनमैंड सूडो सैटेलाइट इसको भी डेवलप कर रहा है। साथ ही आपको ये भी जानना चाहिए कि एचएएल का हेडक्वार्टर्स बेंगलुरु में है और इसके चेयरमैन एंड एमडी हैं आर माधवन। अब देखते हैं प्रीवियस असाइनमेंट क्वेश्चंस के answer. What is Dogecoin?
What is Dogecoin? तो ये एक क्रिप्टो करेंसी है। Tehri Dam reservoir is situated in which state? Uttarakhand. Which railway zone operated the longest ever freight train Vasuki? South Eastern Railway Zone. Who is the Director General of National Investigation Agency? Y C Modi. Who is the Director General of National Disaster Response Force? S N Pradhan. अब देखते हैं आज के assignment questions. Global Tiger Day is observed on which day? Salar Jung Museum is located in which city? On Republic Day, BSF unfurled the tallest flag along India-Pak border in Jammu. What is the height of the flag? Who is the Director General of Indian Council of Agriculture Research ICRA? ये अभी हाल ही में एनटीपीसी के एग्जाम में पूछा गया था। Devi Ahilyabai Holkar International Airport is located in which state? तो फ्रेंड्स, इन पांचों क्वेश्चंस के आंसर आपको हमें कमेंट बॉक्स में बताने हैं। अगर आपको एक क्वेश्चन का आंसर भी आता है तो वो भी आप हमें ज़रूर बताएं। साथ ही वीडियो को लाइक ज़रूर कर दिया कीजिए, तो इससे एक मोटिवेशन मिलता रहता है और अच्छा करने के लिए। और साथ में आप सभी Current Affairs Funda को टेलीग्राम पर भी ज्वाइन कर सकते हैं। यहाँ पर रेगुलर वीडियो अपडेट्स और करंट क्विजेस हम आप सभी के लिए डालते हैं। साथ ही डिस्कशन ग्रुप में आप किसी भी क्वेश्चन का सोल्यूशन पा सकते हैं। दोस्तों, यहाँ पर Current Affairs की प्लेलिस्ट दी गई है, इसको आप ज़रूर देखें और अपने दोस्तों के साथ व्हाट्सएप एंड टेलीग्राम पर शेयर करें, लाइक करें और कमेंट करके बताएं कि ये वीडियो आपको कैसी लगी। Thank you guys.